हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को जरूर दबाएं जोतिश रतन केंद्र चैनल में हमारे आप सभी प्रिया शोता गणों का दर्शक गणों का बहुत-बहुत हार्दिक स्वागत और अभी नंदर प्रियसातियों आज हम आपके साथ जो चर्चा करने जा रहे हैं यह चर्चा हम प्रत्यख महा एवरी मंत आपके साथ करते हैं। विशह को ले करके यह विशह है शुब महुर्थ और यह जो शुब महुर्थ है इस चर्चा में यह अक्टूवर 2022 के विशह में बात करेंगे हैं कि अक्टूवर 2022 के जो शुब महुर्थ हैं उनके विशह में आपके साथ हम बात करने वाले हैं तो प्रियसातियों आज के जैसा मैंने कहा है इस कार्रेकर में हम आपको बताने ये जा रहे हैं कि अक्टूबर 2022 के महीने में आप अपने शुब कार्रे जैसे की नवजात शिशू है उसका नामकरण करना चाहते हैं तो उसके लिए शुब मुहूर्थ शुब तारीक बच्चों का मूडर नगर कराना चाहते है तो उसके लिए शुब मुहूर्थ शुब तारीक इसी प्रकार कोई वहनादी खरीदना चाहते हैं उसके लिए कौन सी शुब तारीक आपके लिए रहेगी सही और उसका शुब मुहूर्थ क्या सही रहेगा आपके लिए ग्रह प्रिवेश करना चाहते हैं इस महीने में अक प्रियसातियों आगे भी हमने चर्चा में इस बात का जिक्र किया है जब भी हमने शुब मुरुत की बात की है कि ये शुब मुरुत जो होते हैं या शुब तारीक जो होती है किसी भी शुब कार्रे को संपन करने के लिए ये इसलिए होती है कि अगर व्यक्ति अपना कोई भी शुब कार्रे शुब तिथी में शुब मुरुत में अगर संपन करत होता है तो उसके अच्छे परिणामों की प्राप्ति उसको होती है और वो कार्य भी पूर्ण रूप से संपन्न होता है भली भाती बस यह इसका सबसे बड़ा एक लाब है तो अब जैसा की उप्रोक्त शुब कार्ये सही प्रकार से संपन्न हो सकें आपके जिनका हमने नाम लिया अभी उनी के शुब मूरुतों की बात आपसे होने जा रही है और भविश्य में आपको उनके अच्छे परिणाम आप प्राप्त कर सकें यही हमारी इच्छा रहती है क अपने शुब तारिखों में शुब तेथियों में और शुब मूर्तों में संपन्न कर सकें इसलिए हम इतनी मेहनत करके यह सब एक साथ आप तक पहुंचाते हैं तो हम आपको आज की इस चर्चा में भूमी पूजन ग्रह निर्मान प्रोपर्टी आदी अगर खरीदना चा चाहते हैं को नया कार्यारम करना चाहते हैं उनके लिए कौन-कौन सी शुब तारिख हैं आपके लिए सूट करेंगी और कौन सा शुब मूर्त अच्छा रहगा आपके लिए इस महीने और इसके अतिरिक्त साथियों इस प्रोग्राम को वीडियो के तहत बनाना और आप तक पहुचाने का जो हमारा उद्देश है वो यही है कि आपको अपने अलग-अलग जो भी शुब कार्ये हैं उनके लिए कहीं अलग-अलग इधर उधर ना भटकना पड़े परिशान ना होना पड़े तो इसलिए एक ही वीडियो में हम सभी शुब कार्यों की शुब तितिया शुब तारीक और शुब मूरतों की समयवदी आप तक लाते हैं पृतियक महा यह भी एक सबसे बड़ा कारण है कि ताकि आपको एक ही वीडियो के द्वारा सारी चीजों में जो भी आप देखना चाहते हैं वो आपको यहां पर मिल जाए और आपको इधर उधर परिशान ना होना पड़े तो आज आपको इस चर्चा में हम यह भी बताएंगे सबसे पहले कि सरवार सिद्धी योग किन कार्यों के लिए देखा जाना चाहिए उनकी शुब्ति थी इस महीने शुब मूरत की समयवदी उसके विशे में बताएंगे अमरिश सिद्धी योग किन शु कौन से वो शुब कारे हैं जो हम संपन कर सकते हैं रवी योग में उन सभी की आपको शुब तारीक और शुब मूरत की समयवदी आपको बताने जा रहे हैं वैसे आपको यह बताना चाहेंगे हम यहां कि इस महीने गुरु पुश्य रवी पुश्य योग नहीं पढ़ेगा इस अक्टूबर के महीने में तो आईए सबसे पहले बात आप से करते हैं सरवार सिद्धी योग के विशे में और बताना चाहेंगे के सरवार सिद्धी योग है क्या देखिए सरवार सिद्धी योग जो है यह योग बहुत महत्पूर्ण कार रहे हैं जो होते हैं व्यक्ति जैसे कोई व्यापारिक कार्रेया आपने करना है कोई राजकी अनुबंद करना है या कोई आप व्यापार करते हैं किसी अपने क्लाइंट के साथ आपका कोई एग्रिमेंट होना है या किसी पाल्टी के साथ आपका कोई टाई अप होना है इस तरीके के जो भी व्यापारिक अ रहे हैं या किसी के साथ कोई अनुबंद हो रहा है सरकारी या आप वैसे भी कहीं प्राइविट जॉब में भी है और वैसे भी कहीं किसी के साथ आप जुड़ रहे हैं किसी क्लाइंट को अपने साथ जुड़ रहे हैं कंपनी के साथ तो यह ऐसे जितने भी एग्रिमेंट्स ह हैं उनके लिए सरवार सित्योग बड़ा उचित माना गया है है और इसके अतिरिक्त जैसे परिक्षा आधी में बैठना किसी भी एक्जामिनेशन में एपियर करना चाहते हैं या फिर नौकरी जॉइन करना चाहते हैं या नौकरी के लिए इंटर्व्यू में आप जाना चाहते हैं या फिर इलक्षन आधी में अपना नामांगकन आवेदन वगरा करना चाहते हैं उसके लिए या फिर कोई वैलुएविल प विक्री आप करना चाहते हैं यात्रा करना चाहते हैं ट्रेवल या फिर कहीं आपका कुछ कानूनी मसला फसा हुआ है और आप केस करना चाहते हैं किसी पर इसी प्रकार अगर आप कोई दूसरा योग नहीं निकल रहा है तो भूमी भी आगर आप खरीदना चाहते हैं या सवारी खरीदना चाहते हैं तो उसके लिए भी ये सरवार सिद्धी योग देखा जाता है लेकिन यदि ये हम हमेशा बताते हैं जब भी हम शुवमुहूत की बात करते हैं सरवार सिद्धी योग के विशार में बताते हैं तो ये बात भी हम जरूर उसमें ऐड्ड करते हैं और वो यह है कि यदि गुरू ये ध्यान देने वाली बात कि यदि गुरू या शुक्र दोनों में से कोई भी एक ग्रह्म या दोनों अगर अस्थ ना हो तब जो सरवार सिद्धी योग का शुभ मूर्थ है उसकी स्वमयवदी है मूर्थ की तब ही वो पूरी तरीके से लाब कारी है या फिर कोई अधिमास वगेरा ना चल रहा हो यानि के गुरू अस्तना हो, गुरू ग्रह, विरस्पती ग्रह, शुक्र ग्रह, अस्तना हो, अधिमास ना हो, ये जरूर आपको इन चीजों का ध्यान जरूर रखना चाहिए अगर इन तीनों मेंसे कुछ भी एक है, तो फिर आप बेशक सर्वार सिद्ध्धियोग हो, तब आप कोई ऐसा कारणे ना करें, जिनका अभी हमने आपसे जिक्र किया है, उन शुक्रारों का, कि सर्वार सिद्ध्धियोग में जो शुक्रारे किये जा सकते है, जिनकी बात तो यह सरवार सिद्धियोग इस प्रकार देखा जाता है अब हम आपको बताने जा रहे हैं कि सरवार सिद्धियोग इस अक्टूबर 2022 में पूरे महीने कौन-कौन सी तारिख को पड़ेगा कब से कब तक रहेगा यह हम आपको बताने जा रहे हैं तो आईए सबसे पहले मैं आ दूपहर एक बच्कर तरहेपन मिनट तक ये बना रहेगा उननी के दो अक्टूवर की रुवीवार के दिन प्रात्य सूर्य उद्टा ये के लेकिन उस दिन ये शाम चार बच्कर इकिस मिनट तक ही रहेगा प्रात्य काल से लेके इसके बाद 11 अक्टूबर को दिन मंगलवार होगा उस दिन भी ये 11 अक्टूबर को भी सूर्य उदय से ही आरंब हो जाएगा सरवार सिद्धियों और शाम के 4 बचकर 17 मिनट तक बना रहेगा इसके बाद ये 12 अक्टूबर को दिन भुधवार को शाम के 5 बचकर 10 मिनट से ये आरंब होगा और 13 अक्टूबर की प्रहते सूर्य उदय तक ये बना रहेगा इसके बाद 18 अक्टूबर को दिन मंगलवार होगा और प्रहते 5 बचकर 12 मिनट से ये सूर्य उदय से भी पहले आरंब हो माइस के बाद यह मंगलवार के दिन और उस दिन परा पांच बचकर बारर निट से आरभ और आ भी कि बहुत कम समय के लिए रहेगा अठारेक्टूबर को यह प्रात बचकर बारे मिनट से लेकर के मंगलवार के दिन 18 की बात हू रही है और बस ये सूर्य उदय तक ही रहेगा प्राते काल में ही रहेगा बस ये जैसे ही सूर्य उदय होंगे उस दिन 18 अक्टूबर को ये समाप्त हो जाएगा इसके बाद 21 अक्टूबर को दिन शुक्रवार होगा उस दिन ये दोपहर बारे बचकर 28 मिनट से आरंब होगा और 22 को भी ये दिन रविवार का होगा सूर्य उदय होने से आरंब होगा ये सरवार सिद्धी योग और 24 अक्टूबर की सूर्य उदय होने तक बना रहेगा इसके बाद 27 अक्टूबर को दिन गुरुवार यानि के ब्रस्पतिवार का दिन होगा उस दिन और उस दिन ये आरंब होगा सरवार सिद्धी योग दोपैर 12 बचकर 11 मिनट पर और 28 अक्टूबर की प्राते 10 बचकर 42 मिनट तक यह बना रहेगा इसके बाद यह 30 अक्टूबर को आरंब होगा रविवार के दिन प्राते सूर्य उदैसे और 30 अक्टूबर की ही प्राते 7 बचकर 26 मिनट तक बना रहेगा इस महीने के अंतिम दिन यहनी के 31 अक्टूबर को यह सौंवार का दिन होगा उस दिन उस दिन यह प्राते 5 बचकर 47 मिनट से आरंब हो करके और 31 अक्टूबर की सूर्य उदै होने तक यह बना रहेगा सर्वार सद्धि योग तो मेरे प्रिये साथियों इस अक्टूबर दो Deus Neben में जो जो तारीख हैं हमने आपको बताई हैं उन उन तारीखों में सरवार सिद्धी योग कब से कब तक रहेगा इसकी भी हमने चर्चा आप से की है अब आगे हम आप से बात करने वाले हैं अम्रिस सिद्धी योग के विशे में देखिए सरवार सिद्धी योग में संपन कि जाने वाले जितने भी शुब कार्ये हैं प्रियसातियों उनके अलावा उनके अलावा प्रेम विभा करना जैसे लव मेरिज या आप कोई फॉरिंड टूर पर जाना चाहते हैं विदेश यात्रा करना चाहते हैं या पर किसी कार्य की सिद्धी के लिए कोई कार्य सिद्ध करन करना चाहते हैं उसके लिए कोई आपको धार्मिक बड़ा अनुष्ठान करवाना चाहते हैं तो साथियों यदी सर्वार सिधियोग एवं अमरिस्थ ॕ जिसकी अभी हम बात कर प्राप्त होता है लेकिन यहाँ पर जो ध्यान देने वाली बात है वो यह है कि अम्रिशित्य योग के दिन कुछ तिथियों को त्याज्य माना गया है यहनिके उनको ले करके यहाँ पर जो वर्जित हैं तिथियां उनकी बात कर रहे हैं और वो जो शुब नहीं मानी जाती है शुब नहीं मानी गई है अब वो कौन कौन सी तित है वो रविवार से लेकर के और शनिवार के बीच इतवार से लेकर और शनिवार के बीच में पंचमी हो छट हो सब्तमी हो अश्टमी हो नवमी हो दशमी हो एकादशी हो लगातार पंचमी से लेकर एकादशी तक जितनी भी यह लगातारों दृट हैं और रविवार से लेके शनीवार बीच के बीच वर्जित मानी गई है कि कहने का बहु यह है कि सरवार शिद Flut क्विक पिस समय में लेकिन तिस इन में से कोई एक है पंचमी से लेकर एक आदिशी के बीच तो फिर उस वो फिर कार्णे आपको शुप कार्णे उस दिन नहीं करना है अब अलीजे के शुप कार्णे के लिए धारल के तोर पे जैसे रविवार के दिन हसन अक्षत्र हो गया बात कह रहें तो उस दिन अमरी सिद्धियोग बनेगा लेकिन तिथ अगर पंचमी से एक आदिशी के बीच में कोई एक पड़ गई तो फिर उस तिथी में सरवार सिद् कि अमरी सिद्धियोग इस अक्टूबर 2022 में कौन-कौन सी तारिख को कब से कब तक रहने वाला है पहला जो अमरी सिद्धियोग पड़ेगा वह 11 अक्टूबर दिन मंगलवार को पड़ेगा और यह सूर्य उदय से ही आरंभ होगा और यह शाम के उस दिन 4 बचकर 17 मिनट त होलेगा 23 अक्टूबर को कि दिन रविवार का होगा और उस दिन यह दो पहर को दो बचकर 34 मिनट से आरंभ होगा और यह 24 अक्टूबर की प्रहते सूर्य उदय होने तक बना रहेगा कहने का भाव यह है कि यह जो अमरी सिद्धियोग है इस अक्टूबर 2022 में मात्र दो दि हैं यानिके 11 अक्टूबर और दूसरा 23 अक्टूबर आगे हम बात करेंगे आपके साथ रवी योग के विशे में तो प्रियसातियों इस योग में यदि तित्ध वार वार माने सौमवार मंगलवार वीरवार शुक्रवार वार का मतलब कहने का भाव यह है कि इस योग में यानिके रवी योग पड़ रहा है और उसी योग में उस दिन किसी भी दिन मान लीजे रवी योग है और उसमें तित्ध और वार या नक्षत्र इन तीनों में से कोई भी एक या तीनों अगर कोई दोश बना रहे हैं मान लीजे कई बार क्या होता है कि कोई भी शुब मुर सही नहीं होता या फिर वो नक्षत्र सही नहीं होता कि कई बार तीनों भी नहीं सही होते तो फिर वो शुब मूरती नहीं माना जाता तो मान लीजें इन तीनों में से कुछ भी अगर कहीं दोश है बन रहा है इसके कारण तित के कारण तिथी के कारण वार और नक्षत रादी से उन दोशों को यह समाप्त कर देता है पूरी तरह तो वैसे रवी योग में हम क्या कर सकते हैं कौन से शुपकारे संपन कर सकते हैं सामानने तब अगर आप अन्यदान करना चाहते हैं तो रवी योग में करेंगे तो उसका बहुत शुपफल प्राप्त होता है या फिर गवदान करना है तो प्रियसातियों अगर गवदान करना चाहते हैं तो रवी योग में करें हमेशा अगर आपने भूदान करना है यानि कि जमीन किसी को दान करनी है बहुत लोग होते हैं कि अपनी जमीन अपनी बेटी को अपनी बेहन को या अपने किसी और को दान करते हैं तो यह आप या फिर कोई सरकारी छेत्र में कोई आपने अ अधैनी है या आपका कोई promotion हुआ है मान लीजे और आपको transfer मिली है तो आप gibi अधार हो रही है जहां पर भी ओर रही है आप रवी योग में जाए और अध्यैज को अधान करें को बहुत कि आपकी promotion हो रही है को उन्सjoint और अध़ को तो ऐसे कार्रे आप रवी योग में कर सकते हैं आगे हम आपको बताएंगे के रवी योग इस अक्टूबर 2022 में कब-कब किस-किस तारिक को और कब से कब तक उसका महूरत है इसके विशे में आपको बताने जा रहे हैं तो पसातियों रवी योग की जो तारिक हैं शुब तारिक हैं और शुब वार और उनके शुब महूरत की समय अब दी अब हम वो आपके साथ साजा करने जा रहे हैं तो देखिए रवी योग जो है इस महीने अक्टूवर 2022 में पहला जो रवी योग पड़ेगा वो एक अक्टूवर को ही पड़ेगा दिन शनिवार का होगा और उस दिन ये प्राहते चार बचकर 19 मिनट से आरंब होगा और फिर ये दो अक्टूवर की प्राहते है तीन बचकर 11 मिनट तक रहेगा दूसरा रवी योग आरंब होगा तीन अक्टूवर को उस दिन सौमवार का दिन होगा उस दिन ये रात्री 12 बचकर 25 मिनट से आरंब होगा तीन अक्टूवर की रात्री को सौमवार की दिन और ये पांच अक्टूवर की रात्री 9 बचकर 15 मिनट तक बना रहेगा आगे ये बनेगा 7 अक्टूबर को फिर उस दिन शुकुरवार का दिन होगा और उस दिन ये शाम को 6 बचकर 17 मिनट से आरंब हो करके 8 अक्टूबर की शाम 5 बचकर 8 मिनट तक बना रहेगा इसके बाद ये 15 अक्टूबर को उस दिन शनिवार का दिन होगा और ये रात्री को 11 बचकर 22 मिनट से आरंब हो करके 17 अक्टूबर की दो पहर 2 बचकर 14 मिनट तक बना रहेगा आगे ये फिर बनेगा 28 अक्टूबर को उस दिन शुकरवार का दिन होगा और ये 10-12 बचकर बयालिस मिनट से उस दिन आरब हो करकर 39 अक्टुबर की प्रादे नो बचकर 6 मिनट तक इंद बना रहे हैं और इस महा के अंतिम दिन ये 3 अक्टुबर को बनेगा रवीयो तो रविवार का दिन होगा उस दिन उस दिन ये प्राते 7 बचकर 26 मिनट से आरंब हो करके 31 अक्टूबर की प्राते 5 बचकर 47 मिनट तक बना रहेगा तो ये थी प्रियसातियों वो शुब तारीखें और शुम मुरुत की समय अवधियां जो अक्टूबर 2022 में ये रवी योग जो है उसकी ये पढ़ने वाली हैं तारीखें शुब तारीखें उसके विशह में हमने आपको जानकारी दिये अब हम आगे बात करेंगे आपसे कि यदि आप मेंसे कोई भी अपने लिए या अपने परिवार के किसी सदस्य के लिए कोई वाहन आदी खरीदना चाहते हैं सेकंड हैं या नया उसके लिए वो इस अक्टूबर 2022 में कौन-कौन सी शुब तारीखें निकल करके आई हैं उस दो पईया वाहन खरीद रहें या चार पईया करीद रहें तो उसके लिए जो शुब तारीखें हैं वह हम आपको बताने जा रहे हैं वैसे तो आप चार्ट में भी देख सकते हैं हमारे पीछे चार्ट जो डिस्पले हो रहा है तो द। देखें पहला जो शुम हुर्थ है वो 5 अक्टूवर सन 2022 को बन रहा है वाहन खरीदने के लिए दिन बुद्वार का होगा और ये प्राते 6 बचकर 16 मिनट से आरंब होगा जो की 6 अक्टूवर की प्राते 6 बचकर 17 मिनट तक बना रहेगा। इसके बाद ये 7 अक्टूवर को शुकरवार का दिन होगा उस दिन ये प्राते 7 बचकर 26 मिनट से आरंब होकर के शाम 6 बचकर 17 मिनट तक रहेगा। बनेगा 14 अक्टूवर को 14 अक्टूवर को दिन शुक्रवार का होगा उस दिन ये प्राते 6 बचकर 21 मिनट से आरंब हो जाएगा वहन खरीदारी का योग शुभ योग और 15 अक्टूवर की सुभा 6 बचकर 22 मिनट तक ये बना रहेगा। इसके बाद ये 17 अक्टूवर को बनेगा। और 28 अक्टूवर की प्राते 6 बचकर 30 मिनट तक बना रहेगा। अंत में इस महीने के ये 28 अक्टूवर को होगा शुभ मूर्थ और शुभ तारीक है ये 28 अक्टूवर की उस दिन भी शुकरवार होगा। और ये प्राते 6 बचकर 30 मिनट से आरंब हो जाएगा। आपके वाहन खरीदारी के लिए शुभी हो 28 अक्टूवर को। बहुत कम समय के लिए है कुछी घंटों के लिए है ये उस दिन प्राते 6 बचकर 30 मिनट से प्राते 10 बचकर 33 मिनट तक मात्र। तो ये थी वो शुभ तारीक हैं और उनमें पढ़ने वाली शुभ समय अब धी मूरतों की जिन में कि आप अपने लिए या अपने परिवार जन के लिए वहन आदी की खरीद कर सकते हैं। और आप मेंसे कुछ जातक हम से ये भी पूछते हैं कि गाली की बॉकिंग करानी है क्योंकि आजकल कुछ गाड़ियां ऐसी भी हैं कि जो बुकिंग पर मिलती हैं... बुक कराएंगे तो एक महीने बाद दो महीने बाद या छे महीने बाद जब भी मिलनी है डिलीवरी उसकी या एक हफ्ते बाद तो आप में से कुछ जातकों के हमारे पास क्वेरी जाती हैं कि गाड़ी बुक कराने के लिए कौन सा दिन शुब रहेगा तो प्रियसातियों गाड़ी बुक अगर आपने करानी है तो सरवार सिद्धियोग में करा सकते हैं लेकिन जैसा मैं कह चुका हूँ आरम में कि उस दिन तारा डूबा हुआ नहीं होना चाहिए गुरू ब्रस्पती अस्तना हो शुक्र अस्तना हो ये जरूर देख ले आगे हम चर्चा करेंगे आपके साथ मूंडन संसकार के विश्व कि जो जातक अपने नवजात शिशुओं का मूंडन कराना चाहते हैं तो क्या उनके लिए इस अक्टूवर 2022 में कोई शुब तारीक या शुब मूहुरत निकल करके आ रहा है तो आपको बताना चाहेंगे साथियों कि बच्चों के मूडन संसकार की जो शुब तारीक एवम शुब मूहुरत का समय है वो इस अक्टूवर 2022 में उपलब्द नहीं हैं क्योंकि ये चतुर मास भी चल रहा है अभी देव भी सो रहे हैं तो इसलिए मूडन संसकार तो इस महीने कोई शुब ती शुब तारीक बड़ा इंतिजार करना होगा इसके लिए इस कार्रे के लिए आगे बात करते हैं कि जो जातक अपने नवजात शिशु का नामकरन संसकार करना चाहते हैं इस महीने तो उनके लिए वो कौन सी शुब तारीक हैं और उनमें पढ़ने वाले वो जो शुब मूहुरत की समय संसकार के लिए चार अक्टूबर संद दोहजार बाइस दिन होगा उस दिन मंगलवार और उस दिन ये शुब मूहुरत आरंब होगा दोपहर बारा बचकर पच्चेस मिनट से और कब तक रहेगा पांच अक्टूबर की प्राते साथ बचकर बैयालिस मिनट तक दूसरा जो योग शुब योग शुरू होगा नवजाश शिशू के नाम करन संसकार के लिए वो होगा 9 अक्टूबर को उस दिन रविवार का दिन होगा और प्राते चे बचकर 22 मिनट से ये शुम मुहुरत का समय आरंब होगा 9 अक्टूबर की प्राते और ये 10 अक्टूबर की प्राते 8 बच कर 23 मिनट तक बना रहेगा इसके बाद की जो तारीख है आप के बच्चों के जो नवजाश शिशू है उनके नाम करन संसकार के लिए ये निकल के आ रही है 13 अक्टूबर तेरह अक्टूबर 2022 उस दिन गुरुवार का दिन होगा ब्रस्पतिवार का दिन और उस दिन ये शुम मुहुरत का समय अब्धी आरंब होगा प्राते च्छे बचकर 41 मिनट से और शाम के च्छे बचकर 26 मिनट तक बना रहेगा इसके बाद 18 अक्टूबर 2022 दिन महोगा मंगलवार उस दिन भी ये प्राते पांच बचकर 12 मिनट से ये यो आरंब हो जाएगा शुम मुहुरत का समय और 19 अक्टूबर की प्राते च्छे बचकर 28 मिनट तक बना रहेगा इसके बाद 19 अक्टूबर को ये बनेगा शुम मुहुरत की जो तारीख निकल करके आ रही है दिन बुद्वार होगा और उस दिन ये शुम मुहुरत की समय अब्दी आरंब होगी प्राते च्छे बचकर 28 मिनट से लेकर के 20 अक्टूबर की प्राते आथ बचकर 2 मिनट तक इसके बाद ये आरंब होगा 23 अक्टूबर को उस दिन रवीवार का दिन बचकर 24 से यह आरंब हो जाएगा यणि के अर्ध-रातणी के बाद से तो 23 अक्टूबर की रवीवार की प्राते हो गई 24 मिनट से और ये दोहर के 2.42 मिनट तक ही रहेगा अगर आप यह कहें के भई हमको दिन में करना है तो यह मान करके चल सकते हैं कि प्राते 23 अक्टूबर की रविवार की प्राते सूर्य उद्य होने से ले करके और दो पहर दो बचकर 42 मिनट तक ऐसे भी मान सकते हैं योग तो मैंने कहा रात कोई चुरू हो जाए का शुχमूरत का और 28 अक्टूबर की प्रादन 10 बचकर 42 मिनट तक बना रहे क्था और अंतमें इस महीने के 31 अक्टूबर को अंतिम तारीं 31 अक्टूबर अंतिम व्मूरत निकल करके आ रहा है नामकरन संसकार का उस दिन सौमवार का दिन होगा और ये उस दिन प्राते पांच बचकर 47 मिनट से आरंभ हो करके एक नवंबर की प्राते चे बचकर 37 मिनट तक बना रहेगा तो मेरे प्रियसातियों ये थी इतनी डेट्स शुब तारीखें और उनके शुब उनका जो नामकरन संसकार आप करना चाहते हैं उनकी ये हमने शुब तारीखें और शुब मूरूत की समयवदिया आपको बताया है आगे हम बात करेंगे आपके साथ कि यदि आप में से हमारे कोई भी दर्शक प्रॉपर्टी खरीदना चाहते हैं चाहें वो कॉमर्शियल के लिए हो चाहें वो पर्सनल यूज के लिए हो किसी भी परपस के लिए हो या फिर घरादी खरीदना चाहते हैं घर में कोई मकान है कोठी है बंगलो है कुछ भी खरीदना फिलेट है कुछ भी आप खरीदना चाहते हैं तो उसकी खरीदारी के लिए इस अक्टूबर 2022 में वो कौन-कौन सी शुब तारीक हैं उनमें पढ़ने वाले वो शुमुरुत की समयवदी हैं जिन में आप ये शुब कार्रे संपन कर सकते हैं तो आईए आपको बताते हैं कि पहला शुमुरुत जो निकल रहा है प्रॉपर्टी या घर खरीदने के लिए अक्टूबर 2022 में वो आरंब होगा चार बचकर 21 मिनट से 9 और की और ये 10 अक्टूबर चार बचकर clergy ये बात द्यादेने वाली है के 10 अक्टूबर की शाम 4 बचकर दो मिनट तक बना रहेगा यनिके आप 10 October का पूरा दिन है आपके पाद शाम के चार बच कर दो मिनट तक जब आप अपनी रईष्टियां वगेरा करा सकते हैं और इसके आगे फिर ये शुरू होगा 14 October के दिन शुक्रवार का दिन होगा उस दिन ये रात्री से आरंब होगा आठ बचकर 47 मिनट से रात्री और 15 October की रात्री 11 बचकर 22 मिनट तक रहेगा फिर 19 October को ये आरंब होगा बुद्वार का दिन होगा उस दिन ये दोपहर 2 बचकर 16 मिनट से आरंब होकर के 21 October की शाम 5 बचकर 25 मिनट तक बना रहेगा और अंत में इस महीने के अंतिम जो शुब तारीख निकल करके आई है ये है 29 October और उस दिन शनिवार का दिन है और शुब मुहुरुत की समय अफदी आरंब हो जाएगी प्राते नौ बचकर 6 मिनट से उसे जो की 30 October की रात्री तीन बचकर 29 मिनट तक बनी रहेगी अब हम आपके साथ चर्चा करने जा रहे हैं कि प्रॉपर्टी तो आपने खरीद ली उसकी रिष्टी भी हो गई शुब मुहुरुत में शुब तारीख में अब उसका भूमी पूजन वगरा भी करना है और यदि आपने कोठी बंगला बंगलो फ्लेट आदी खरीदा है मकान खरीदा है जो भी खरीदा है तो आपको उसक में ग्रह प्रिवेश भी करना होगा और यदि आपने खाली लौटी खरीदना है कि अपना खुद का घर्ब बनवाना है तो अब हम जो बताने जा रहे हैं वह भूमी पूजन और भूमी पूजन के बाद की जो करणवाइऍ andar होती है यादि के लिए कि जमीन पर क्यों सी भी घूंट का तो वह भ्होमी पूजन बीसमें के पश्चाथ ही होता है तो हम आपको यहां पर यह बताना चाहेंगे प्रियसाथियों कि इस महीने भूमी पूजन या किसी भी प्रकार का कोई कंस्ट्रक्शन आप आरम करना चाहते हैं तो उसके लिए शुप तारीक और शुब मुहुर्थ उपलब्द नहीं है इस महीने यानि कि इस महीने शुब मुहुर्थ हैं ही नहीं इन शुब कार्रयों के लिए यानि भूमी पूजन और कंस्ट्रक्शन वगरा स्टार्ट करने के लिए तो इस महीने अगर यह कार्य आप ना करें अभी आप थोड़ा सा इंतजार कर लें तो अच्छा रहेगा आगे आप से बात करेंगे कि आप मैंसे बहुत ऐसे जातक होंगे कि कुछ अपना नया कारोबार नया व्यवसाय आरम करना चाहते होंगे कोई अपनी फैक्टरी लगाना चाहता होगा कोई अपनी दुकान खोलना चाहता होगा कोई शोरूम खोलना चाहता होगा जो बगएरा बगएरा कोई न्यू स्टार्ट अप करना चाहता होगा तो जो भी कार्य चोटा से चोटा या बड़ा सा बड़ा जो भी आप करना चाहते हैं उसके लिए शुब तारीखों का चैन भी तो होता है तो क्या इस अक्टूबर 2022 में शुब तारीख है उपलब्द हैं तो हम आपसे बताना चाहते हैं प्रियसातियों कि इस महा जो भी इस प्रकार का कोई नया विफसाय आरम करना चाहते हैं उनके लिए कोई शुब तारीख या शुब मुहूर्थ उपलब्द नहीं है तो अभी आपको थोड़ा सा इंतजार करना होगा इसके लिए आगे बात करेंगे ग्रह प्रवेश के शुब मुहूर्थ में हमने रेइश्ट्री करा ली फिलेट खरीद लिया कोठी खरीद ली बंगलो खरीद लिया तो क्या अक्टूबर 2022 में हम ग्रह प्रवेश कर सकते हैं उनके लिए कोई शुब तारीख हैं प्रियसातियों इस अक्टूबर 2022 में ग्रह प्रवेश के लिए कोई भी शुब तारीख या शुब मुहूर्थ उपलब्द नहीं है अंत में बात करेंगे आपसे शुब विभा की कि भाई शुब विभा इस अक्टूबर 2022 में उनके लिए कोई मेरीजी जुब अगरा के लिए कोई शुब तारीख हैं निकल करके आ रही है और उनके शुब मुहूर्थ तो साथियों क्योंकि तारा भी अस्थ होगा इस महीने तो शुब विभा के लिए कोई शुब मुहूर्थ या शुब तारीख या शुब तित्थी उपलब्द नहीं होगी तो अभी आपको इंतजार करना पड़ेगा कोई समय और तो मेरे प्रिये साथियों ये जो हमने आपके साथ चर्चा की है ये अक्टूवर 2022 के अलग-अलग शुब कार्यों के लिए जो शुब मुहूर्थ और शुब तारीख और शुब तित्थी निकलती हैं या निकल करके आई हैं हमने उसके विशे में आपको जानकारी दिये ये चर्चा आपको पसंद आई है तो आप इसको लाइक करना ना भूले चैनल को भी प्रिये साथियों जरूर सब्सक्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को शेयर करें ताकि दूसरे भी जो लोग हैं वो भी इस जानकारी का लाब प्राप्त कर सकें और उन सभी की नोटिफिकेशन्स और वे सारे वीडियो भी समय रहते सीधे आप तक पहुँचें तो फिर आप जो बैल आइकन देख रहे हैं इसको जरूर पुश्च कीजिए इसी के साथ आपका सेहर दे बहुत बहुत धन्यवाद जै मातादी लाईँन्स कीजिए यजिकी जस्कों सेग्फिकित dangos ज़ादी ज़तम रे सेहर जिए DM जिए मातादी मातादी बहुत ज़ Wells' c दो बहुत सेहर रहुत रहुत हो एक मातादी। की वे're ङ Southwest चात्के